Hello friends, welcome to Quant Study. आज हम करने जा रहे हैं time speed and distance chapter का पार्ट फोर, जो कि इसका फाइनल पार्ट भी है और इस पार्ट के बाद time स्पीड DISTANCE जो हमारा चैप्टर है वो हो जाएगा टोटली ख़त्म। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव है। ये रहे डायरेक्ट लिंक्स आपकी स्क्रीन पर। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। ये वो टॉपिक है जो मैं आपको पढ़ाऊँगा। इनमें से काफ़ी सारे टॉपिक मैं पढ़ा चुका हूँ और आज हम कर रहे हैं time स्पीड DISTANCE का फाइनल पार्ट, जिसके बाद time स्पीड DISTANCE भी ख़त्म हो जाएगा। तो ये सारे टॉपिक्स जो मैंने आपको अभी अभी शो किए, ये आपको मिलेंगे इस प्लेलिस्ट में JKSSB class four mathematics। आज का टॉपिक हम शुरू करेंगे रिलेटिव स्पीड के कंसेप्ट से। यहाँ पर लिखा है when two objects are moving with speed S one and S two in same direction their relative speed is subtracted. ठीक है, यानी कि दो ऑब्जेक्ट्स हैं, उनकी डिफरेंट डिफरेंट स्पीड है, एक ही एस वन है, एक ही एस टू है, दोनों सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं। अब आपको उनकी अगर रिलेटिव स्पीड निकालनी है तो आप क्या करोगे, उनकी स्पीड का सब्ट्रैक्शन करोगे। इस चीज़ को आप ऐसे याद कर लो कि अगर आपको किसी गाड़ी को ओवरटेक करना है तो आपको अपनी गाड़ी की स्पीड उसकी स्पीड से ज़्यादा करनी पड़ेगी, और आपने कितनी ज़्यादा स्पीड से उसको ओवरटेक किया है उसको निकालेंगे हम कैसे, जब हम आपकी गाड़ी की स्पीड माइनस कर से माइनस कर देंगे उस बंदे की गाड़ी की स्पीड। अब देखिए, जब हम ये चीज़ निकालेंगे, जो रिलेटिव स्पीड हमने निकाली, और जब हम DISTANCE को डिवाइड करेंगे, DISTANCE अपॉन स्पीड क्या होती है, time, तो ये वो, वो वाला time होगा जिसमें वो दोनों ऑब्जेक्ट्स एक दूसरे को मीट कर रहे होंगे। फॉर एग्जांपल, आपकी गाड़ी की स्पीड ज़्यादा है और आप पीछे हैं, एक गाड़ी है जो आपसे आगे चल रही है पर उसकी गाड़ी की स्पीड कम है। जब आप तेज़ी से पीछे से आएंगे, एक time आएगा ना जब आप एक, एक दूसरे के पैरेलल होंगे, तो ये वही time होगा जिस पे आप एक दूसरे को मीट करेंगे। ठीक है, अभी मैंने आपको बताया सेम डायरेक्शन का, अब आता है ऑपोजिट डायरेक्शन का। ऑपोजिट डायरेक्शन की जब भी बात चलेगी तो स्पीड जो होंगी एस वन और एस टू वो ऐड हो जाएंगी। अब अपोजिट डायरेक्शन का मतलब सिर्फ वही नहीं हुआ कि वो एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, अपोजिट डायरेक्शन का मतलब ये भी हुआ कि वो एक दूसरे की तरफ भी आ रहे हैं। रिलेट सेम डायरेक्शन मतलब दोनों एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं, अपोजिट डायरेक्शन मतलब एक दूसरे से दूर भी जा सकते हैं, एक दूसरे की तरफ भी आ सकते हैं। तो अपोजिट डायरेक्शन के केस में रिलेटिव स्पीड कैसे निकलेगी, speed S one plus speed S two होगी हमारी रिलेटिव स्पीड। तो ये रहा पहला क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि एक बस एक अपने सर्टेन DISTANCE पर जा रही थी और 80 किलोमीटर DISTANCE कवर करने के बाद उसमें ब्रेकडाउन हो गया। ब्रेकडाउन होने के बाद उसकी स्पीड जो थी वो कम हो गई। कितनी कम हुई, थ्री बाय फोर हो गई ओरिजिनल स्पीड के। और थ्री बाय फोर होने के बाद जब उसकी स्पीड कम हुई है तो ऑब्वियस सी बात है उसको अपनी डेस्टिनेशन में पहुंचने के लिए ज़्यादा time लगेगा। तो इन्होंने दिया है कि वो कितना time ज़्यादा लगा, वो 47 मिनट्स ज़्यादा लगे। क्यों? क्योंकि अपने वो शेड्यूल time से 47 मिनट लेट हुई, तो यानी उसका मतलब है उसको 47 मिनट्स ज़्यादा लगे। अब नेक्स्ट लाइन कह रही है कि वही एक्सीडेंट 80 किलो स्टार्टिंग पॉइंट से 80 किलोमीटर के बजाय स्टार्टिंग पॉइंट से 95 किलोमीटर पे होता तो उसको कम, मतलब जो 47 मिनट लेट हुआ है उसके बजाय वो सिर्फ 35 मिनट्स ही लेट होता है। क्यों? क्योंकि इस बार वो 95 किलोमीटर तक ओरिजिनल स्पीड पे चल रहा था, 95 के बाद ही स्पीड कम हुई है। अब उन्होंने कहा कि बताओ भाई बस की ओरिजिनल स्पीड क्या है।
तो देखते हैं हमारे क्वेश्चन का सोल्यूशन। अब हमारा क्वेश्चन कह रहा है a bus after moving 80 kilometre meet with an accident, यानी कि हमने एक स्टार्टिंग पॉइंट बनाया और एक डेस्टिनेशन बनाई, उन दोनों के बीच में एक रैंडम जगह हमने पॉइंट ले लिया और स्टार्टिंग पॉइंट से उस पॉइंट तक का हमने DISTANCE मान लिया 80 किलोमीटर, यानी कि इस 80 किलोमीटर बस अपनी यूजुअल स्पीड पे चली। इस पॉइंट के बाद हुआ ब्रेकडाउन, तो बस की स्पीड होगी three by four of original, और इस ब्रेकडाउन होने की वजह से बस जो है 47 मिनट्स लेट भी हो गई। अब हमारी नेक्स्ट लाइन कहती है कि अगर एक्सीडेंट जो है 95 किलोमीटर आगे जाके होता, मतलब कि स्टार्टिंग पॉइंट से लेके 95 किलोमीटर के DISTANCE पर जाके होता, तो बस जो है 47 मिनट्स के बजाय 35 मिनट्स लेट होती। तो ये सब चीज़ें हमने डायग्रामेटिकली बना ली। 80 किलोमीटर तक चला नॉर्मल स्पीड पे, फिर जब स्पीड स्लो हुई तो 47 मिनट लेट हुआ। सेकंड केस में 95 किलोमीटर तक चला नॉर्मल स्पीड पे, उसके बाद ब्रेकडाउन हुआ तो 35 मिनट्स लेट हुआ। अब जो स्पेसेस बची हैं हम उनको फिल करेंगे। जैसा कि किलोमीटर के केस में 95 से हम 80 माइनस करेंगे तो ये वाली स्पेस आ जाएगी 15 किलोमीटर, और 47 time के केस में 47 में से 35 माइनस करेंगे तो ये स्पेस आ जाएगी हमारी 12 मिनट की, ठीक है। अब ये जो 12 मिनट है ये time टेकन नहीं है, यानी ये 12 मिनट जो है ये time जो आ रहा है ये time का डिफरेंस है, यानी ये 12 मिनट लेट आ रहा है। क्यों? क्योंकि हमने 47 मिनट लेट में से 35 मिनट लेट काटे हैं, तो ये जो 12 मिनट है ये भी 12 मिनट लेट का दिया हुआ है, 12 मिनट एग्जैक्ट time नहीं है। अब हमारे पास एक पर्टिकुलर DISTANCE जो कि 15 किलोमीटर है उसके लिए time का डिफरेंस आ गया जो कि है 12 मिनट लेट, तो हम वही DISTANCE वाला फॉर्मूला लगाएंगे। उसके लिए उसमें दो स्पीड्स भी होती थी उस DISTANCE के फॉर्मूले में जो हमने पिछली वीडियो में पढ़ा, तो हम देखेंगे कि हमारे पास स्पीड कहाँ से आएगी। अब क्वेश्चन में उन्होंने दिया है कि three by four of his original speed, यानी हम मान लेंगे जो डिनोमिनेटर है वो हमारी ओरिजिनल स्पीड है, तो ब्रेकडाउन के बाद जो उसकी स्पीड बनी वो थी 3 यूनिट्स। अगर 4 यूनिट्स हमारी ओरिजिनल स्पीड है तो 3 यूनिट्स जो हमारी स्पीड होगी वो होगी ब्रेकडाउन के बाद। वही चीज़ हमने लिखी, यूजुअल स्पीड उसकी फोर एक्स थी, न्यू स्पीड आ गई उसकी थ्री एक्स। यही चीज़ हमने फॉर्मूले में पुट कर दी। फॉर्मूला क्या कहता था, S one into S two होता था न्यूमिनेटर में, S one minus S two होता था डिनोमिनेटर में, मल्टीप्लाई बाय time का डिफरेंस। तो ये वैल्यूज हमने पुट की, four x into three x आ गया न्यूमिनेटर में, four x minus three x आ गया डिनोमिनेटर में, और time का डिफरेंस जो कि था 12 मिनट लेट वो हमने कर दिया मल्टीप्लाई।
जब मिनट को हमने और में कन्वर्ट किया तो हमारे पास आ गया ट्वेल्व डिवाइड बाई सिक्सटी, ठीक है। अब इसी को हमने क्या करना है, DISTANCE के फॉर्मूले में, DISTANCE तो हमें दिया हुआ है, DISTANCE एक्चुअली दिया नहीं है, हमने 90 में से एटी, अ, 95 में से 80 माइनस करके निकाला था जो कि था 15 किलोमीटर। तो DISTANCE में हमने वैल्यू भर दी 15 की, फोर एक्स इंटू थ्री एक्स ऊपर, अ, उनका डिफरेंस नीचे, और ट्वेल्व बाई सिक्सटी हो गया TIME, मिनट को हमने और में कन्वर्ट किया है। जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो एक्स की वैल्यू, वैल्यू आएगी ट्वेंटी फाइव बाई फोर। अब उन्होंने क्वेश्चन में क्या पूछा है, क्वेश्चन में पूछा है find the original speed of the bus. Original speed है फोर एक्स, एक्स की वैल्यू ट्वेंटी फाइव बाई फोर है। जब हम ट्वेंटी फाइव बाई फोर के साथ फोर को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारी वैल्यू आ जाएगी 25 किलोमीटर पर आवर। चलते हैं अब हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि एक ट्रेन ने जितना भी टोटल DISTANCE था उसमें से वन बाई फोर कवर किया और वन बाई फोर DISTANCE को कवर करने के बाद उसने अपनी स्क्री-, स्पीड डिक्रीज कर ली, कितनी, one by three of its usual. तो ऑब्वियस सी बात है, स्पीड अगर डिक्रीज होगी तो TIME ज़्यादा लेगा वो। तो TIME उसने कितना ज़्यादा लिया, उसने 1 घंटा 20 मिनट ज़्यादा ले लिया अपने डेस्टिनेशन पे पहुंचने के लिए। तो टे-, उन्होंने पूछा सिंपल सा कि यूजुअल TIME बताओ कि अगर वो अपनी स्पीड को डिक्रीज नहीं करता तो किस TIME पे वो अपनी डेस्टिनेशन पे पहुँच जाता, मतलब कितना TIME लेता अपनी डेस्टिनेशन पे पहुँचने के लिए। अब आप देखोगे कि इस पे आपको स्पीड 1 स्पीड 2 नहीं दी हुई। चलो स्पीड 1 स्पीड 2 हम वन बाई थ्री के बेसिस पर निकाल भी लेते हैं, पर हमें एक DISTANCE भी तो चाहिए था ना प्रॉपर, तो DISTANCE भी हमें नहीं दिया हुआ। तो DISTANCE वाले फॉर्मूले के बेसिस पर हम इसको, अ, सॉल्व नहीं कर सकते। आपको ये भी डिटेक्ट करना आना चाहिए कि आप कौन सा क्वेश्चन फॉर्मूला के बेस पे कर सकते हो और कौन सा क्वेश्चन कंसेप्ट्स के बेस पे कर सकते हो। तो ये क्वेश्चन होगा कंसेप्ट के बेस पे। देखो, जब उन्होंने कहा कि one by four of total DISTANCE, तो मैंने आपको बताया कि जब भी ऐसी कोई फ्रैक्शन दी हो तो हम डिनोमिनेटर को ही एग्जैक्ट वैल्यू या फिर यूजुअल वैल्यू मानते हैं। तो हमने मान लिया, अ, कि टोटल DISTANCE है भाई 4 यूनिट। अगर यहाँ पे one by four of TIME होता तो हम टोटल TIME मान लेते 4 आवर्स, ठीक है। तो जो भी डिनोमिनेटर होगा हम उसको टोटल मान लेते हैं, ठीक है। इसमें दिया हुआ है one by four of total DISTANCE, तो हमने 4 यूनिट्स मान लिया DISTANCE को, ठीक है। अब उसने DISTANCE कवर कितना किया है, यहाँ पे लिखा हुआ है वन बाई फोर, अगर 4 टोटल DISTANCE है तो उसने 1 यूनिट कवर किया है। तो यानी कि 4 यूनिट के टोटल सफ़र में उसने 1 यूनिट का सफ़र जो है यूजुअल स्पीड से कवर किया है। अभी हमें ये नहीं पता उसकी, उसकी यूजुअल स्पीड क्या है, हमें बस इतना पता है कि 4 यूनिट में से 1 यूनिट उसने यूजुअल स्पीड से कवर किया है। अब नेक्स्ट लाइन कह रही है कि ये वाला 1 यूनिट कवर करने के बाद उसने अपनी स्पीड को डिक्रीज कर लिया one by three of its usual speed. तो अगर हमने यूजुअल DISTANCE को, मतलब टोटल DISTANCE को 4 यूनिट्स मानना था और उसमें से 1 यूनिट उसने चल लिया, तो रिमेनिंग DISTANCE क्या आएगा उसमें, तो 4 में से 1 माइनस कर देंगे तो 3 यूनिट्स आ जाएगा हमारा रिमेनिंग DISTANCE। अब आपको पता है कि जो उसने 1 यूनिट कवर किया था वो यूजुअल स्पीड से किया था और जो 3 यूनिट कवर किया है वो डिक्रीज्ड स्पीड के साथ कवर किया है। तो हम यूजुअल पे काम नहीं करेंगे, हम जो नया DISTANCE होगा, जो 3 यूनिट का DISTANCE होगा, हम उस पे काम करेंगे। तो अब यहाँ हमारे पास स्पीड की फ्रैक्शन दी हुई है वन बाई थ्री, तो यानी कि सीधी सीधी बात है 3 यूनिट्स जो होगा उसको हम मान लेंगे यूजुअल स्पीड। अब हमें काम करना है न्यू स्पीड पे, तो इधर लिखा हुआ है।
That one by four distance cover करने के बाद उसने अपनी स्पीड डिक्रीज की है वन बाई थ्री से। डिक्रीज वर्ड पे ध्यान रखिए। तो यहाँ पर जो न्यू स्पीड होगी वो वन नहीं होगी, वो थ्री में से वन माइनस करके आएगी। क्यों? क्योंकि इन्होंने यहाँ पर डिक्रीज करने की बात की है, ठीक है। थ्री अगर हमने मानी यूजुअल तो डिक्रीज होगा उसमें वन यूनिट का, हमारी न्यू स्पीड आएगी टू। अगर यहीं डिक्रीज के बजाय इंक्रीज दिया होता तो हम थ्री में वन माइनस करने के बजाय वन प्लस करते, तब हमारी न्यू स्पीड आती फोर। पर यहाँ पर उन्होंने डिक्रीज का है तो इसलिए हम माइनस ही करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यूजुअल स्पीड आ गई थ्री, न्यू स्पीड आ गई थ्री में वन माइनस किया तो टू। अब हम time निकाल लेंगे क्योंकि यहाँ पे दिया हुआ है ना रीचेस डेस्टिनेशन वन और ट्वेंटी मिनट लेट, यानी कि हमें स्पीड को जो है time में कन्वर्ट करना होगा। तो हमने time में कैसे लाया, स्पीड है अगर थ्री इज टू टू, time होगा इनवर्स, तो time आ गया टू इज टू थ्री। अब यहाँ दिया हुआ है वन और ट्वेंटी मिनट लेट, लेट का मतलब आ गया time का डिफरेंस, ठीक है। तो time में हम डिफरेंस करेंगे तो देख सकते हैं आपकी थ्री माइनस टू जो है time का डिफरेंस आ गया वन यूनिट का। यहीं पर आ, हमें क्वेश्चन में एग्जैक्ट वैल्यू दी हुई है time के डिफरेंस की वन और ट्वेंटी मिनट। तो हम क्या करेंगे, वन और ट्वेंटी मिनट को हम सीधा सीधा मिनट में ही कन्वर्ट कर देंगे। एक घंटे में साठ मिनट होते हैं और साठ मिनट के ऊपर वो बीस मिनट और लगा रहा है, तो टोटल time हमारे पास आ गया एटी मिनट्स। तो रेशियो में वो लेट time का डिफरेंस आ रहा है वन यूनिट का और क्वेश्चन में time का डिफरेंस दिया हुआ है एटी मिनट्स का, तो वन को हम कंपेयर कर लेंगे एटी से, वन यूनिट की वैल्यू आ जाएगी एटी मिनट। अब हमें यूजुअल time देखना है। यूजुअल time यहाँ पर आप देख सकते हैं दिया हुआ है टू यूनिट्स, ठीक है। अगर वन यूनिट की वैल्यू है एटी मिनट तो टू यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन हंड्रेड एंड सिक्सटी मिनट। अब एक चीज़ देखिए, मैंने आपको क्वेश्चन के स्टार्टिंग में ही कहा था फोर यूनिट हमने टोटल DISTANCE अज्यूम किया था जिसमें से वन यूनिट उसने यूजुअल time में चला था। तो मैंने आपको कहा था कि वन यूनिट को भूल जाइए, हम फिलहाल काम करेंगे थ्री यूनिट में क्योंकि उस पे ही सारी चेंजेस आई हैं। तो ये जो 160 मिनट उसने लिए कवर करने के लिए, ये DISTANCE भी तो उन थ्री यूनिट्स का ही होगा। जब, जब हम सारी कैलकुलेशन ही थ्री यूनिट के लिए कर रहे थे तो जो time टेकन होगा वो भी तो थ्री यूनिट्स के लिए होगा। पर हमें इधर लिखा हुआ है क्वेश्चन में कि find the usual time taken by train to cover complete distance. तो अगर थ्री यूनिट्स हम 160 मिनट में कर रहे हैं कवर, ठीक है, और फोर यूनिट हमारा टोटल DISTANCE है, तो उस फोर यूनिट की वैल्यू निकालने के लिए हमें पहले वन की वैल्यू चाहिए होगी। थ्री यूनिट कर रहे हैं हम 160 मिनट में, तो वन यूनिट हम कवर करेंगे 160 बाय थ्री मिनट में। और हमें कंप्लीट DISTANCE देखना है जो कि था फोर यूनिट। कंप्लीट DISTANCE निकालने के लिए हम 160 बाय थ्री को फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो time टेकन क्या आ जाएगा, 640 by three minutes is the total time taken by train to cover the complete distance which is four units.
Shatabdi Express left Delhi 40 minutes late. तो शताब्दी एक्सप्रेस है उसने दिल्ली स्टेशन को 40 मिनट लेट लीव किया। After covering half of the total distance it increases its speed by one by six of original speed and reached Chandigarh on time. अब देखिए उसने 40 मिनट लेट छोड़ा तो अपने time को कंपनसेट करने के लिए उसने आधा डिस्टेंस कवर करने के बाद अपनी स्पीड जो है वो वन बाई सिक्स से इंक्रीज कर दी, ठीक है। Find usual time taken by train to cover the complete journey, ठीक है। अब आते हैं हमारे सॉल्यूशन पे। अब वही चीज़ आ गई इसमें कि एक पुराना स्पीड थी, एक न्यू स्पीड थी। स्पीड से हम time में कन्वर्ट करेंगे और time हमें दिया हुआ है फोर्टी मिनट लेट। सो स्पीड की हमें फ्रैक्शन दी हुई है वन बाई सिक्स, जिसमें से सिक्स होगा वो तो ओरिजिनल स्पीड होगा सीधा सीधा ही। अब न्यू स्पीड हमें कैसे कैलकुलेट करनी है, हम स्टेटमेंट को दोबारा देखेंगे न्यू स्पीड के लिए। तो स्टेटमेंट हमारी कह रही है it increases its speed by one by six of original speed. तो यानी मैंने आपको बताया था इंक्रीजेज या डिक्रीजेज, मोर या लेस, ऐसे वर्ड्स दिए हो तो न्यूमिनेटर जो है वो ओरिजिनल वाली में, ओरिजिनल स्पीड में या ओरिजिनल time या डिस्टेंस जो भी आपको क्वेश्चन में दिया होगा उसमें ऐड या सब्ट्रैक्ट होगा। अगर इंक्रीज है तो ऐड होगा न्यूमिनेटर, अगर डिक्रीज है तो सब्ट्रैक्ट होगा न्यूमिनेटर। वैसे ही इस क्वेश्चन में दिया हुआ कि it increases its speed by one by six, यानी अगर ओरिजिनल स्पीड हमारी है सिक्स यूनिट तो उसमें इंक्रीज होगा वन यूनिट का, हमारी न्यू स्पीड आ जाएगी सेवन। अब उन्होंने कहा है क्वेश्चन में हमें एक ही जगह time दिया हुआ है और वो दिया है क्वेश्चन के बिल्कुल पहली लाइन में, जहाँ पे ट्रेन जो है वो अपने स्टेशन को लीव ही 40 मिनट लेट कर रही है, यानी time डिफरेंस जो हमें दिया हुआ है वो है 40 मिनट का। अब स्पीड को हमें time में कन्वर्ट करना होगा क्योंकि हमारे क्वेश्चन में जो एग्जैक्ट वैल्यू दी गई है वो है time की। स्पीड को जैसे ही हम time में कन्वर्ट करेंगे तो time की रेशो आ जाएगी सेवन इज टू सिक्स, और जो क्वेश्चन में हमें time की वैल्यू दी हुई है वो है फोर्टी मिनट लेट। लेट का मतलब time के डिफरेंस की बात चल रही है, तो time का डिफरेंस देखेंगे हम यहाँ पे, तो seven units minus six units is equals to one units. तो वन यूनिट को जब हम फोर्टी मिनट से कंपेयर करेंगे तो वन की वैल्यू आ जाएगी फोर्टी मिनट। हम क्या निकालेंगे, हम निकालेंगे यूजुअल time, क्योंकि क्वेश्चन में पूछा हुआ है find usual time in minutes taken to cover complete journey. तो यूजुअल time आपको दिख रहा है यहाँ पर सेवन यूनिट्स का है, तो वन यूनिट की वैल्यू अगर फोर्टी मिनट तो सेवन यूनिट्स की वैल्यू हो जाएगी टू हंड्रेड एंड एटी मिनट्स। पर ये क्या टू हंड्रेड एटी मिनट्स जो है ये हमारा कंप्लीट आंसर है? नहीं, बिल्कुल नहीं, ये हमारा कंप्लीट आंसर नहीं है। क्यों? क्योंकि इन्होंने कहा है after covering half of the distance, यानी कि फर्स्ट हाफ जो है उसने अपने नॉर्मल स्पीड पे कवर किया है और सेकंड हाफ के लिए ही उसने अपनी स्पीड में जो है फेरबदल किया है वन बाई सिक्स का, ठीक है। तो जो अभी हमने सारी कैलकुलेशन की, ये हमने जो भी कैलकुलेशंस की ये सारी सेकंड हाफ के लिए की है, यानी कि उसने सेकंड हाफ जो है 280 मिनट्स में कवर किया अगर वो यूजुअल स्पीड से करता तो टोटल डिस्टेंस क्या होगा, first half plus second half. अगर आधा डिस्टेंस वो 280 मिनट्स में कवर कर रहा है तो पूरा डिस्टेंस वो कितने मिनट्स में कवर करेगा, पूरा डिस्टेंस वो कवर करेगा 280 मल्टीप्लाइड बाय 2 विच इज़ 560 मिनट्स। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
Ram and Shyam started walking in opposite direction on same time, यानी कि वो ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं और उन्होंने चलना शुरू किया सेम TIME पे। Ram walked from P to Q while, while Shyam walked from Q to P, यानी कि राम जो है वो P से Q की तरफ जा रहा है और श्याम जो है वो Q से P की तरफ आ रहा है, यानी कि वो एक दूसरे की तरफ ही आ रहे हैं। After crossing each other Ram and Shyam took 40 and 90 minute respectively to reach their destination. Find the time taken by them to meet each other. अब देखिए 40 और 90 मिनट जो दिया है वो टोटल TIME नहीं है। जब वो एक दूसरे की तरफ आ रहे थे तो एक पॉइंट आया रास्ते में जहाँ पे वो एक दूसरे को मिले, और मिलने के बाद जो आगे का DISTANCE उन्होंने कवर किया वो राम ने 40 मिनट्स में किया और श्याम ने 90 मिनट्स में कवर किया। अब देखते हैं ऐसे क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है। हमने राम की स्पीड आर मान ली, श्याम की स्पीड एस मान ली। अब राम जा रहा है पी से क्यू, श्याम जा रहा है क्यू से पी। हमने एक पॉइंट मान लिया एम जो कि था उनका मीटिंग पॉइंट, जहां राम और श्याम एक दूसरे को मिल रहे हैं। मिलने के बाद श्याम जो है वो लेगा 90 मिनट पी पे पहुंचने के लिए और राम जो है वो लेगा 40 मिनट क्यू पे पहुंचने के लिए। अब देखिए यहाँ पे लिखा है P M divided by Q M is equals to R divided by S, यानी कि पी एम जो राम ने क-, DISTANCE कवर किया आर स्पीड में, क्यू एम जो श्याम ने, अ, DISTANCE कवर किया एस स्पीड में। तो पी एम के सामने ही आर है, क्यू एम के सामने ही एस है, जो कि उनकी स्पीड थी। अब एक चीज़ इसको ऐसे याद रखिए, फॉर एग्जांपल आप और आपका फ्रेंड एक DISTANCE से चलना शुरू हुए और 12:30 बजे आप एक पॉइंट पे आके मिल रहे हैं, ठीक है, 12 बजे शुरू हुए, 12:30 एक पॉइंट पे आके मिल रहे हैं। आपने ज़्यादा DISTANCE कवर किया है, आपके फ्रेंड ने कम DISTANCE कवर किया है। पर एक चीज़ देखिए, आप जिस पॉइंट पे मिल रहे हैं उस पॉइंट पे आपको भी पहुंचने में 12:30 ही लग रहे हैं और आपके फ्रेंड को भी पहुंचने में 12:30 बजे तक का ही TIME लग रहा है, यानी कि दोनों आधे आधे घंटे में उस TIME पे पहुंचे हैं। बेशक आपने जो मर्जी DISTANCE कवर की है पर पॉइंट तो कॉमन है। सिमिलरली राम को जो पीएम DISTANCE कवर करने में TIME लग रहा है वही शाम को क्यूएम DISTANCE कवर करने में TIME लगेगा, तभी वो एक पॉइंट पे आके मिलेंगे। जब TIME कॉमन हो तो आपको पता है स्पीड जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है DISTANCE के। यही एक रीज़न है कि पीएम के सामने उसी की स्पीड आ रही है और क्यूएम के सामने उसी की स्पीड आ रही है, ठीक है। अब देखिए पीएम अपॉन क्यूएम तो है भाई मीटिंग मिलने से पहले पहले जो राम और श्याम ने DISTANCE, अ, कवर किए थे और आर बाई एस आ गई उनकी स्पीड, ठीक है। अब मिलने के बाद पीएम DISTANCE जो है वो श्याम कवर करेगा और क्यूएम जो DISTANCE है वो राम कवर करेगा, और उनके रिस्पेक्टिव TIME भी दिए हुए हैं कि श्याम कवर करेगा पीएम 90 मिनट में, राम कवर करेगा 40 मिनट में। अब हमारे पास इन दोनों का DISTANCE आ गया, यानी कि पीएम और क्यूएम, इनका TIME आ गया यानी कि 40 मिनट और 90 मिनट, और इनकी स्पीड भी आ गई है, राम की है आर, श्याम की है एस। तो हम DISTANCE पे स्पीड इंटू TIME का, अ, लगा सकते हैं। अब फर्स्ट पार्ट के लिए आप सिर्फ एम क्यू DISTANCE कंसिडर कीजिए। एम क्यू DISTANCE कौन कवर करेगा मीटिंग के बाद? एम क्यू DISTANCE कवर करेगा राम, और राम की स्पीड क्या है? आर, और वो एम क्यू DISTANCE को कवर करने में कितना TIME ले रहा है? 40 मिनट। तो DISTANCE आ जाएगा एम क्यू 40 इंटू आर।
अब फोकस कीजिए पीएम पे। पीएम डिस्टेंस मीटिंग के बाद कवर कर रहा है शाम, time ले रहा है 90 मिनट और शाम की स्पीड है एस, तो स्पीड इंटू time पीएम की वैल्यू आ गई 90 इंटू एस।
अब ऊपर P M upon Q M equals to R by S में हम ये वैल्यूज पुट कर देंगे। जब हम ये वैल्यूज पुट करेंगे तो हमारी इक्वेशन कुछ ऐसी दिखेगी। जब हम इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा R square upon S square is equals to ninety by forty, zero zero cancel out किए, हमारे पास बचा नाइन बाई फोर। और जब हम R square plus by S square का स्क्वायर हटाएंगे तो हमारा वो दूसरी साइड जाके अंडर रूट बन जाएगा। नाइन बाई फोर का अंडर रूट होगा थ्री बाई टू, यानी कि आर बाई एस की वैल्यू आ गई थ्री बाई टू। और मैंने आपको बताया जब भी हम एजम्पशन पे काम करते हैं तो हम फ्रैक्शन को सामने जो वैल्यू दी होती है हम उसको वही वैल्यू दे देते हैं, यानी कि आर को हम थ्री यूनिट्स की वैल्यू दे देंगे और एस को हम टू यूनिट्स की वैल्यू दे देंगे। अब हमारे पास टोटल डिस्टेंस है पी क्यू, वो कैसे आएगा जब हम पी एम में क्यू एम ऐड करेंगे, और पी एम और क्यू एम हमें पता है नाइन्टी एस और प्लस फोर्टी आर है, तो जब हम एस और आर की वैल्यू इसमें ऐड करेंगे तो पी क्यू की जो वैल्यू होगी वो थ्री हंड्रेड यूनिट्स आ जाएगी। थ्री हंड्रेड यूनिट्स अभी भी एजम्पशन पे ही चल रहा है। अब ह-, उन्होंने कहा है find the time taken by them to meet, meet each other, ठीक है। तो मैंने सबसे स्टार्टिंग जब ये आज का लेक्चर शुरू किया था तो उसमें मैंने आपको बताया था रिलेटिव स्पीड का कंसेप्ट, और रिलेटिव स्पीड में जो time निकलता था वो मीटिंग time ही होता था। अब राम और श्याम एक दूसरे की तरफ जा रहे हैं, यानी वो ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो रिलेटिव स्पीड होगी ऐड, ठीक है। जब रिलेटिव स्पीड ऐड होगी तो इनकी स्पीड क्या है, आर और एस, और आर और एस की हमने वैल्यूज निकाली है थ्री यूनिट और टू यूनिट। जब हम आर प्लस एस करेंगे तो हमारे पास रिलेटिव स्पीड आ जाएगी फाइव यूनिट्स। डिस्टेंस है हमारे पास थ्री हंड्रेड यूनिट, time है हमारे पास फाइव यूनिट, तो हमारे पास उनके मिलने का time आ जाएगा कैसे, distance upon speed is equals to time. तो three hundred divided by five is equals to sixty minutes. तो इस साठ मिनट लगेंगे उनको, यानी कि एक घंटा लगेगा उनको एम पॉइंट पे पहुंचने के लिए जहां पे वो एक दूसरे को मिलेंगे। इसी के साथ हमारा time, स्पीड और डिस्टेंस का चौथा पार्ट भी ख़त्म होता है और इसी के साथ साथ हमारा पूरा चैप्टर भी कंप्लीट हो जाता है।